नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं ECS T10 के एक और नए टूर्नामेंट के पहले और दूसरे मुकाबले को, जो खेला जाना है RCD और एफसी विक्टोरिया दोनों ही टीमों के बीच में। इन दोनों ही टीमों से जुड़ी हुई पूरी जानकारी हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। लेकिन दोस्तों फाइनल टीम और दोस्तों फाइनल अपडेट के लिए आप TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों वीडियो को पहली बार देख रहे हो, चैनल पर पहली बार विजिट हुए हो, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, कॉमेंट कर कर जरूर बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं टूर्नामेंट से जुड़े हुए प्रीव्यू के बारे में। फैन कोड ECS Germany यानी ड्रेसडन में सारे मुकाबले खेले जाएंगे। दोस्तों पहला और दूसरा मुकाबला टूर्नामेंट का ये होने वाला है। समय की यदि बात करें तो भारतीय समय अनुसार दोपहर में 12 और 2 बजे से ये दोनों ही मुकाबले खेले जाने हैं। अब यदि बात करें दोस्तों वेन्यू के बारे में तो रग्बी क्रिकेट ग्राउंड ड्रेसडन में ये सारे ही मुकाबले खेले जाएंगे। दोस्तों शुरुआती मुकाबला भी यहीं पर खेला जाना है। ऐसे में यदि बात करें अपन पिच के बारे में तो एकदम बैलेंसिंग विकेट आपको एक बार फिर दिखने वाला है, क्योंकि ये विकेट एक आर्टिफिशियल विकेट होता है और मैट के ऊपर सारे मुकाबले कराए जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे में टॉस का कोई भी प्रभाव दोनों ही इनिंगों में नहीं पड़ता है, क्योंकि दोनों ही इनिंगों में सेम सरफेस हमें देखने को मिलता है। लेकिन ऐसे में फिर भी यदि बात करें एवरेज स्कोर के बारे में तो 80 से लेकर 100 के बीच में एक बार फिर हमें यही स्कोर देखने को मिलने वाला है। अब बात करें अपन दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में तो पिछले साल जो जो टूर्नामेंट हुआ था दोस्तों 2021 में, इसी टूर्नामेंट में दोनों ही टीमें दो बार आमने सामने हुई हैं और ऐसे में दोनों ही टीमें ने एक एक मुकाबले जीते हैं। सबसे पहले यदि बात करें पहले मुकाबले के बारे में तो दोस्तों VIK ने 90 रन बनाए थे 7 विकेट के नुकसान पर। जवाब में RCD मात्र 73 रन बनाई है, बना पाई 5 विकेट के नुकसान पर। ऐसे में RCD की तरफ से एम खान ने 14, एस खान ने 14 और दोस्तों बी जदरान ने 14 रन और एक विकेट टीम के लिए निकाला। वहीं दोस्तों चंदानी ने 3 विकेट निकाले और कंबोज ने 1 विकेट निकाला था। वहीं दोस्तों VIK के लिए जिसान हैदर ने 34 रन, डब्ल्यू असलम ने 14, जिसान महमूद ने 12 रन और एक विकेट टीम के लिए निकाला। You Hardy ने 1 और एफ लतीफ ने 1 विकेट टीम के लिए निकाल कर दिया था। वहीं दूसरे मुकाबले की यदि बात करें तो दोस्तों RCD ने 97 रन बनाए 7 विकेट के नुकसान पर और VIK मात्र 93 रन ही बना पाई। ऐसे में बात करें एम खान ने एक बार फिर 7 रन बनाए, दोस्तों एस कंबोज ने 12 रन बनाए और एक विकेट टीम के लिए निकाला। बी जदरान ने 34 रन बनाए और टीम के लिए 2 विकेट निकाले। वहीं यदि बात करें अपन VIK team की तरफ से जिसान हैदर के बारे में 28 रन इन्होंने बनाए, you Hardy ने 8 रन बनाए, एक विकेट निकाला, जिसान महमूद ने 2 विकेट निकाले और जेड शाही ने 1 विकेट निकाल कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर यदि कॉमन प्लेयरों की बात करें तो आपको एम खान और एम खान लगातार दोनों मैचों में दिख रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों एस कंबोज की बात करें तो इस मुकाबले में भी एक विकेट निकाला और ऊपर भी एक विकेट निकाल कर दिया है। वहीं बी जदरान ने एक बार फिर ऑलराउंडर परफॉर्मेंस यहाँ पर किया है। दोस्तों बी जदरान ने यहाँ पर भी ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया है।
यानी बी जदरान आज के मुकाबले में आप आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। वहीं VIK की तरफ से बात करें तो जसान हैदर ने चौंतीस और दोस्तों यहाँ पर भी अट्ठाईस रन बनाए हैं। इसके अलावा दोस्तों you Hardy एक विकेट यहाँ निकाला है, you Hardy ने एक विकेट यहाँ पर निकाला है और दोस्तों जसान महमूद दो विकेट दूसरे मुकाबले में निकाले थे, इसके पहले पहले मुकाबले में बारह रन बनाए हैं और एक विकेट निकाल कर दिया है। यानी बी जदरान और जसान महमूद आज के मुकाबले में आपके सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर रहने वाले हैं। अब बात करें दोनों ही टीमों से जुड़े हुए आंकड़ों के बारे में, देखते हैं कौन से ऐसे प्लेयर दोस्तों जो हमारे लिए बेस्ट कर सकते हैं और साथ ही दोस्तों ग्रैंड लीग में कौन सा ऐसा प्लेयर है डिफरेंट पिक का काम यहाँ से कर कर चल सकता है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे अपन आरसी ड्रेसडन टीम के बारे में। यहाँ पर आपको मुस्तफ़ा खान जो कि विकेट कीपिंग के तौर पर आपको देखने वाला है, शानदार ऑप्शन ये विकेट कीपिंग तौर पर रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों चौदह मुकाबले, माफ़ करें उन्नीस मुकाबले अभी तक इन्होंने खेले हैं, पंद्रह के एवरेज से दोस्तों एक सौ नब्बे रन इन्होंने बनाए हैं। ऐसे में एक सौ अठारह स्ट्राइक रेट है और सैंतीस का हाईएस्ट स्कोर इन्होंने किया है। टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट पिक ये हमारे लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से होने वाले हैं। अब बात करें दोस्तों संदीप कंबोज के बारे में, तो राइट हैंड बैटिंग ये करते हैं। इक्कीस मुकाबले में तीन सौ सत्रह रन इन्होंने बनाए हैं, उन्नीस के एवरेज से रन ये करते हैं दोस्तों। इक्यावन रन not out इनका रहा है और एक ही पचास इन्होंने अभी तक टी टेन क्रिकेट में मारा है। लेकिन बॉलिंग की बात करें तो इक्कीस मुकाबलों में दस इनिंग इन्होंने बॉलिंग की है, सोलह ओवर फेंके हैं, सात विकेट टीम के लिए निकाले हैं, चौदह का स्ट्राइक रेट, यानी कि दोस्तों हर चौदह बॉल के बाद ये एक विकेट निकाल कर देते हैं और दो विकेट सत्रह रन देकर दोस्तों इनका बेस्ट रहा है। यानी देखा जाए सेफ प्लेयर है, इंपॉर्टेंट पिक ये हमारे लिए रहने वाला है। वहीं यदि बात करें अपन गुलजार रसूल के बारे में, नंबर तीन पर ये आपको बल्लेबाजी करते हुए देखने वाले हैं। पिछले दोनों मुकाबलों में ग्यारह रन और दो रन इन्होंने बनाए हैं। दोस्तों ऊपर हम ये बताना भूल गए हैं, सबसे पहले बात करें अपन मुस्तफ़ा खान के बारे में, तो लेटेस्ट मुकाबले जो रहे हैं इनके वहाँ पर चौदह रन, उन्नीस रन, दो रन और सात रन पिछले चार मुकाबलों में इनके बल्ले से निकले हैं। वहीं इसके अलावा संदीप कंबोज की बात करें तो पंद्रह रन एक विकेट, जीरो रन एक विकेट, तीन रन, पाँच रन और दोस्तों एक विकेट, यानी देखा जाए पिछले चार मुकाबलों में तीन विकेट ये टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। इसके अलावा बात करें गुलजार रसूल के बारे में, तो पिछले दो मुकाबलों में तेरह रन इन्होंने बनाए हैं। लेकिन यदि बात करें ओवरऑल चौदह मैचों में डेढ़ सौ रन ये कर चुके हैं, बाईस का इनका एवरेज है, एक सौ तिरपन के स्ट्राइक रेट के साथ ये खेलते हैं और हाईएस्ट की बात करें छियासठ का हाईएस्ट रिकॉर्ड इनका रहा है। तो छः मैचों छः मैचों में इन्होंने बॉलिंग की है, दस ओवर फेंके हैं, तीन विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं, बीस का स्ट्राइक रेट इनका रहता है, यानी पर दो मैच में ये एक विकेट निकाल कर दे रहे हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों अपन बिलाल जदरान के बारे में, इंपॉर्टेंट पिक है, बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन ये हमारे लिए रहने वाला है, क्योंकि यदि इनके पिछले चार मुकाबलों की बात करोगे तो अठारह मैचों अठारह रन बनाकर दो विकेट, इसके बाद छत्तीस रन बनाकर कोई विकेट नहीं, इसके बाद चौदह रन एक विकेट और चौंतीस रन दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। यानी बॉलिंग करने के साथ साथ दोस्तों बल्लेबाजी में नंबर चार पर आपको दिखने वाले हैं, इंपॉर्टेंट पिक हैं, आप आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। और आप एक बार दोस्तों एवरेज पर नजर डाली, सत्ताईस के एवरेज से ये रन करते हैं। वहीं दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो तेरह का इनका स्ट्राइक रेट रहता है, तो ऐसे में और भी इंपॉर्टेंट पिक ये हमारे लिए हो जाता है।
बात करें शाहरुख खान के बारे में दोस्तों, पिछले कुछ मुकाबलों में ज़्यादा अच्छे रन नहीं हैं, चौदह का ही इनका एवरेज है। पाँचवें नंबर पर ये आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाले हैं। दस मैच खेले हैं, तीन इनिंगों में तीन ही ओवर इन्होंने फेंके हैं, यानी देखा जाए तो इंपॉर्टेंट पिक नहीं है, फिर भी ग्रैंड लीग के हिसाब से आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। कपिल आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कपिल चंदानी के बारे में। छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं, इसलिए इनका बैटिंग एवरेज काफ़ी कम है। लेकिन यदि बॉलिंग की बात करें तो पिछले चार मुकाबलों में ये पाँच विकेट टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। दोस्तों ओवरऑल अठारह इनिंगों में इन्होंने बॉलिंग की है, चौंतीस ओवर इन्होंने कवर किए हैं, छब्बीस विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप आसानी से captain vice captain grand league में ट्राई कर कर चल सकते हैं। वहीं यदि बात करें आजम राजपूत के बारे में तो आठ मैचों में की छः इनिंगों में इन्होंने आठ ओवर फेंके हैं, चार विकेट टीम के लिए निकाल कर अभी तक दिए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो इतने अच्छे पिक नहीं है, लेकिन फिर भी तीन मुकाबलों में चार विकेट अभी तक अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। वहीं यदि बात करें हिमांशु भारद्वाज के बारे में तो पिछले पाँच मुकाबलों में पाँच विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं और ओवरऑल पाँच ही मैच इन्होंने खेले हैं। ऐसे में आठ ओवर कवर किए हैं, यानी ये एक प्लेयर ऐसा है जो आपको दो ओवर कवर कर कर देने वाला है। वहीं गणेश पाटिल की बात करें दोस्तों तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा अलमास तारिक की बात करें तो छः मैचों की तीन ही इनिंगों में बॉलिंग की है, यानी दोस्तों प्रॉपर गेंदबाज नहीं है, आप इन्हें ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। वहीं राहुल ग्रोवर के बारे में बात करें तो दोस्तों तेरह इनिंगों में तेईस ओवर इन्होंने कवर किए हैं, अठारह विकेट टीम के लिए निकाले हैं और स्ट्राइक रेट इनका काफ़ी शानदार है। सात के स्ट्राइक रेट से दोस्तों बॉलिंग करते हैं, मतलब हर सातवीं गेंद पर ये विकेट निकाल रहे हैं, इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। और ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर कर चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों तीन मुकाबले ऐसे रहे हैं यहाँ पर इन्होंने तीन से ज़्यादा विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। अब बेंच प्लेयर से यदि बात करें तो यहाँ पर बकास ब्रेक आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। यदि प्लेइंग मिलती है तो नंबर चार पर ये आपको बल्लेबाजी करते हुए देखने वाला है। और आप दोस्तों पिछले चारों मुकाबलों में देख सकते हैं लगातार विकेट टीम के लिए निकाले हैं और दोस्तों रन भी करते हैं, चौदह का एवरेज इनका रहता है। अब ऐसे में यदि बात करें फैजल कासिम दोस्तों इन्हें इन्हें यदि प्लेइंग मिलती है तो ये आपको पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए देखने वाले हैं, बीस के एवरेज से रन करते हैं और पिछले कुछ मुकाबलों में दोस्तों दो हज़ार इक्कीस से इन्होंने कोई मुकाबले नहीं खेले हैं, इसलिए रिसेंट नंबर इनके हमने नहीं लिखे हैं। बाकी कोई और टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर आपके साथ शेयर कर देंगे। अब बात करें दोस्तों एफसी विक्टोरिया टीम के बारे में तो यहाँ पर आपको सात ही प्लेयर जो ऐसे मिलने वाले हैं जिन्हें थोड़ा बहुत खेलने का एक्सपीरियंस है, बाकी इनका पूरा स्क्वाड एकदम नया रहने वाला है। दोस्तों आज उम्मीद लगाई जा रही है कि एफसी विक्टोरिया इस मुकाबले को हारने वाली है, क्योंकि सामने वाली टीम काफ़ी एक्सपीरियंस टीम है दोस्तों और पिछले टूर्नामेंट में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस उस टीम का रहा था। अब यहाँ पर बात करें दोस्तों अखिल गर्जे आपको एक बार फिर ओपन करते हुए दिखने वाले हैं, इकतीस के एवरेज के साथ ये बैटिंग कर रहे हैं और पिछले तीन मुकाबलों में ठीक ठाक स्कोर इनके बल्ले से निकला है, आप इन्हें पिक कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा जाहिद महबूब दोस्तों ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते हैं, पिछले कुछ मुकाबलों से तीन विकेट इन्होंने निकाल कर दिए हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि टीम के लिए ओपन कर रहे हैं तो हमारे लिए रन भी निकाल कर दे रहे हैं। सात रन, बारह, चालीस रन और इक्कीस रन की पारियाँ ये अभी तक खेल चुके हैं। इसके अलावा बात करें सत्रह मैचों में दो सत्तावन रन बनाए हैं, बाईस का इनका एवरेज रहता है, चवालीस हाईएस्ट स्कोर है। वहीं बारह इनिंगों में इक्कीस ओवर फेंकने के बाद आठ विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। इसलिए दोस्तों ये पिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। उस्मान हार्डी निश्चित तौर पर दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है, क्योंकि पिछले कुछ मुकाबलों से लगातार विकेट निकाल रहे हैं, नंबर तीन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और स्कोर भी कर कर दे रहे हैं। और दोस्तों आपने हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में देखे हैं, दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट निकाल कर इन्होंने वहां भी दिए थे। अब बात करें जमीर हैदर के बारे में, दोस्तों पिछले तीनों मैचों में लगातार रन कर रहे हैं और दोस्तों विकेट कीपिंग में शानदार ऑप्शन ये रहने वाले हैं। बीस के एवरेज से रन करते हैं, चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करते हैं। ये पिक भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक है, विकेट कीपिंग के तौर पर आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा नंबर पाँच पर जिशान शाही आपको देखने वाले हैं। दोस्तों पिछले चार मुकाबलों में मात्र एक ही विकेट मिला है, सोलह मुकाबले खेले हैं, आठ इनिंगों में बॉलिंग की है, यानी हर दो मैच में ये बॉलिंग करते हैं, यानी देखा जाए तो प्रॉपर गेंदबाज नहीं कह सकते, यानी दो ओवर इनके कंप्लीट हम नहीं कह सकते। अब बात करें वालिद असलम के बारे में, तो पाँच मैचों में मात्र अड़तालीस रन है दोस्तों, आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा एहसान लतीफ़ को आप टीम में शामिल करें, आठ मैचों की आठों इनिंग में सोलह ओवर फेंके हैं और नौ विकेट टीम के लिए निकाले हैं। हालांकि पिछले चार मुकाबलों में एक ही विकेट मिला है, लेकिन दोस्तों यही एक ऐसा बॉलर है इनकी टीम में जो आपको स्ट्राइक बॉलिंग कर कर देने वाला है, तो इंपॉर्टेंट पिक ये हमारे लिए रहने वाला है। दोस्तों बाकी इनकी टीम में कोई और ऐसा प्लेयर नहीं है जिसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली हो, लेकिन फाइनल टीम और फाइनल अपडेट हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा देंगे। अब बात करें कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बारे में, दोस्तों विशाल जदरान और जाहिद महमूद दोनों ही ऐसे प्लेयर हैं जो आप सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन कह सकते हैं। वहीं ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों आप वकास विर्क और राहुल ग्रोवर को अपनी टीम में शामिल कर कर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।